कौन है, यह यहां के होडी की बेटी है, तेरी हिम्मोत कैसे हुई, तेरी तुम्हें एक हाल उधेड़ दूगी हाँ मेडम, ऐसे लड़के बढ़ तो रेप चार्ज लगागर जेल में डाल देना चाहिए बीच और इसे फासी पर लटका देना चाहिए अरे तु चुप-चुप सौरी बोल देना ओए, खुद को थपणवार और सौरी बोल सौरी अपने पपा को भी नहीं बोलता, इसको क्यों बोलू अगर तुने इसे सौरी नहीं बोला, तो इसी कॉलेज की लाइब्रोरी से निकल कर ये बात सारे टीवी चैनल में बरेकिंग न्यूज की तरफ ठैला दूँगी, फिर सौरी बुलवाएगा क्यों बरेकिंग न्यूज बन रहा है, प्लीज सौरी बोल देना सौरी दीदी, माफ कर दो, कभी पंगा नहीं लूँगा चलो एकदम डौरना नहीं बेटी, नीश्चिन्थ होके जाओ थांक्यू माम उसकी तो मैंने हालत ही पतली कर दी, लाइब्री में बड़ा मजा आया रेट क्या है? ग्यारा क्या? एक रात के दस हजार, दस हजार, दस हजार वाट? देखिया मिस, मैं कोई ऐसा वैसा लड़का नहीं हूँ हे, क्या बखवास कर रहे हो? तुमने मेरा रेट कप पूछा? आप पब्लिक में अपना रेट बता रही है अगर कोई सुन लेगा तो फ्यूचर में मेरे शादी की प्रॉबलम हो जाएगी मेरी जिन्दगी बरबाद हो जाएगी सब मुझे आवारा समझेंग पागल हो गए हो क्या? मामला क्या है? देखियाना सर, इसने मुझे क्यूट कहा रात को घर पर बुलाया, रेट दस हजार कहती है क्या कहा? एक रात का दस हजार सर, मेरी बात को सुनिए प्लीज मैं हूना मामला सुत्छाने के लिए बताओ इसने क्या पूछा इसने मुझ से रेट पूछा था फिर इसने क्या कहा? इसने गलत की दस सर सुने इसने फिर से अपना रेट बढ़ा दिया अच्छा सुनो बेटी तुम मैचोडी की बेटी हो ना उनका नाम इस तरह बदनाम मत करो जो कर रही हो वो गलत बात है दुबारा कभी ऐसा करना भी मत चलो जाओ वाना जैसी करनी वैसी भरनी मैटर कदम सब लोग क्लास में जाओ कोई या नहीं रुखेगा गेट आओ इस थ्योरी के तीन हिसे इस सेमेस्टर में हम जादेंगे प्रफेसर लेक्षर बंद करो अब यह बरदाश्ट नहीं होएगा इसे आज ही खतम करने का है क्लास खतम होने में अभी टाइम है आपने ठीक से सोच तो लिया है ना एक बार मैंने कमिट कर दिया तो मैं किसी की नहीं सुनता तो ठीक है इस हालात का आखो देखा समाचार आपको दिखाएंगे हमारे विशेश समवादाता बबलू बबलू तुम्हें मेरी आवाज आ रही है तो हमारी लेक्चरर रोमैंटिक रामनातन गुरुजी के बारे मे आपके पास क्या समाचार है अच्छा विकरांच सुनो रोमैंटिक रामनातन की गुरुपंथी का एक विडियो हमारे पास है मैं सबको दिखाता हूं ओवर टू स्टूडियो प्रोफेसर साब ये शैर्जा मैडम को चिटचड़ी नहीं हो गई है क्यों नहीं हो गाजी मैडम के बाद कोई काम तो है नहीं सारा दिन काम करके जब इसका पति थका आ रहा है आफिस से गर आता है तो भी वो रात में अकिले सुपा है अपने देखा है तो अगर पूरी क्लास के सामने बदनाम करेगा तो हम भी अचुपनी बटने वाला है एक मिनिट से मेरे पास टाइम नहीं है बबलू तुम्हें हेटपून्स पर विजय सर के आवास तो आ रही है ना हाँ बिलकुल आ रही है तो बताओ हमारे विजय सर कल रात दस से बारा क के बीच में एक्जाटली कहां पर थे कल रात विजय कुमार सर रंग महल फियेटर में चौथा शो देखने गए थे जहां लगी है सजनवा के प्यार में महरारू बेहाल जो पिछले चार हफते से धर्कियों के बीच धूम मचा रही है अब आपकी बारी है सर आप कोई मामुली चाटिंग मास्टर नहीं है एक आदमी और चार-चार लड़कियां हेमा रेखा जया और साथ में सुष्मा भी चौबीज घंटे चैटिंग फ्लर्टिंग फोटो शेरिंग और पता नहीं क्या-क्या क्यूं सर है रान हो गए हापकी चैटिंग फ्रेंड यही पर है थेमा रेखा जया और सुष्मा अरे सारे की एक राए पर जागवाला पानी फेर दिया इडियोट्स आप इनको क्यू डाट रहे थे पहले खुद की हरकते तो देखो चलो भी के अभी अभी हटो कि एक्सपेरिमेंट की भी हद होती है पूरे कमरे को इसने जादोई गुफा बना दिया है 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 हुटना तु भूल गया कि आज बॉक्सिंग का मैच है डाड़ी प्लीज डाड़ी यह बॉक्सिंग और कराटे नहीं सीखना है सोने तो नहां मॉम आ गई सीखेंज करो अरे सिर्ट देखेंगी तो मार देगी मॉम गुद मॉर्निंग मॉम मेरा प्यारा बच्चा यह क्या सुबह सुबह इसे जगाने आ गए जगाने आ गए तुम भी यही सोचती हो मा बेटे दुनों एक से हैं बेटा एक नंबरी मा तस नंबरी चल्ड पकाड़े से आज आरिंग में चल्ड क्यों मास्टर प्रेक्टिस के लिए आपसे बॉक्सर लाने को कहा था पहलवालने के चले आए चैंपियन बनने के लिए पहलवानों को हराना पड़ता है देखो बच्चा बेचारा डर गया इसे बच्चा समझने की गलती मत करना इसमें रॉकेट जैसी तेजी है यह अगर एक बार शुरू हो गया तो खुद से ही रुखता है कोई दूसरा रही रोख सकता अच्छा क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा तुम दोनों मि दोनों मेरा कुछ भी नहीं उखाड सकते इनकी जरूरत नहीं है मैं अकेला ही काफी हूं लगता है हॉस्पिटल में भरती होना है यह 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 हॉस्पिज टेंट हॉस्पिट हुआ है और अउस्तड़orkं औरकुनी मारा गाया है नेरी बाद मान पेपर वे साइन कर दे बूँर मैं मैं देखता हूं कि वो पेपरु साइन कैसे नहीं करता फिक्रमत कीजिये पेपर्स आज शाम तक ही मुंबई पहुंच जाएंगे जाकू दे ना कर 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 साइन कर संभाजी मैं मेले हूं जनता की सेवा करता हूं पर तुमने मुझे गुंडा बना दिया थैंक्यू मामा सुने मूर्ती जी साइर से चाकू निकालना और ठीक से मामा का इलाज करवाना जी पेपर्स दो संभाजी हें अश्धान के गां अच्छा बनाइडा अरे बबलू तो बासी क्यों खा रहा है यह तो पर्सों का है कुट्टे को देने जा रही थी पहले बताना चाहिए था ना तेरे लिए बासी ही सही है यह बासी आंकल आपका एक बात पूछनी है पूछ तो लिये दो बात पूछनी है आभी तो पूछी खिलाडी से खेल मुझे चार बात पूछनी है चार सवाल तो हो गए कब अभी हुए ना हर घर में एक पागल होता है यहां पूरा घर पागल खाना है रुक ना सरा मैंने तिरी लिए लुकी का दलिया मूंग की सबजी बाजरे की रोटी सब रखी है भरवा कद्दू करेले की चटनी तर्बूस की सबजी और तुरई की मिठाई वो भी खिलाओ ना जिस दिन तुमारे पेट में गैस नहीं होगी न उस दिन बनाओंगी इसकी मत सुनना तु टिफिन खाना इसे मत खिलाना तू खा तू खा जा खा जा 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 मंदीर अलबान प्रसंद हों गया तेरा रेग्योलर भिखारी कब आएगा देखा क्या अंटी रेडियो पर रेसिपिस उनके खाना बनाती है टिफिन भरती है और तो इस जिंगुर को दे देता है बेचारी मॉम रोज प्यार से मेरे लिए खाना बनाकर टिफिन में पाक करत लिए तो तेरे टिफिन से भीन खा सकता हूं पर इस बाएग सिरसे खिरा देता मुझे खाना कर मेरि मोम खुश एक खाना मिल यह ज़िए मतलब सब कि सब हापी में है निः अचा अब हमें ठीक है शुली वाली पगार मुझे दिया करना कि मैं उठा लूंगा क्लास क्यों निया क्या वे कॉलेज में नहीं आया है तरी हिम्मत के सब्सक्राइब करने की है अरे तो बोर्ड लगा तो चल निकल यह से यह लोग दिनेश के नाम पर रोज गुंडा गर्दी करते हैं अपनी वहां लगा देखते हैं क्या करते हैं नहीं दिनेश वैसे भी अम पर गुस्सा है उसका भाई एलेक्शन लड़ने माला उससे पंगा मतली है हम उससे डरते हैं इसलिए वो रॉब जारता है चल जाल गाड़ी पी चले चले चाल निकल कर दो कर दो अच्छ कर दो अजब हो अजब हो इसंग कि हम आफ दुदटीज कि yourself हाई अंकर हाई अनगा हाउ यू येलो हाल चाल क्या है मैं बहुत अच्छी हूँ आप कैसे हैं मैं ठीक हूँ तुम्हारे पापा जमीन पर भी कदम रखते हैं या फ्लाइट में ही रिटायर होना चाहते हैं आप तो उनके बच्पन के दोस्त हैं मुझसे बहतर तो आप उन्हें जानते हैं मॉम डैड ऑस्ट्रेलिया गये है तो उनके वापस आने तक मैं दादी के साथ यहां रहूंगी अच्छी बात है एनिवे मैंने सारी फॉर्मालिटीज कर दी है यह देख लो यह तुम्हारे है मुझे जाना ही होगा तब तक कॉलेज का राउन लगा लो और कैंटिन में बैठो शिल्पा क्लास में होगी उससे कहूंगा तुम से मिल लाइट I love you so much Divya तुम ही मेरी जिन्दगी हो मैं तुम्हारी इसी स्माइल पर फिदा हूँ बस तुम्हें एक बार मुझे I love you too कह दो मैं कल पार्क में तुम्हारा वेट करूंगा तुम मास क्यों रही हो नहीं कोई बात नहीं प्लीज मुझे बताओ कल सच में पार्क जाओगी भला ऐसे प्रपूजल को कौल मना कर सकता है अच्छा यह कार्ड देखो जरा यह कार्ड की कीमत है 70 रुपीज और वो गुलाब करीबन 20 रुपए का होगा और और गोल ट्रिंग 15 रुपए की होगी वो गाना जो उसने काया वो भी एक पुरानी फिल्म का था जो उसने नहीं किसी और ने लिखा तो टोटल एक सो पांच रुपए में तुम सेट हो गए तो प्रपोस करने के लिए कोई क्या करेगा हजारो लाखो करेगा देख मैं पैसो की बात नहीं कर रहे हूं एक लड़की का प्रपोसल कुछ हटके होना चाहिए यार तुमको ऐसा लगना चाहिए जैसे यही तो है मे हमारा कोई बॉइफ्रेंट है क्या नहीं तो होगा भी नहीं तुझे पता है कल रात मैंने एक अजीब सा सपना देखा क्या देखा मैं किसी की खोज में हिमाले पर चड़ रहा था किसकी मैं रिंग रहा था उचल रहा था चारो तरफ बर्फ थी अडिया कड़कड़ा रही फिर भी डरनाई रहा था मैंने सामने वाले पाहड पर ये रसी फेकी और फिर वहां पर धीरे धीरे रींग कर आगे बढळ रहा था अचानक वो टूट गया क्या तूटी अभे रसी रसी तूटी ओठी लुडगते नीचे आ रहा था और फिर नदी में गिर गया तभी मैंने एक आवाज सुनी लगा जैसे किसी ने मुझे छुआ उस उफंती पानी में अचानक एक अंगूठी मेरे हाथ लगी और जैसे मैंने उसे पहना फिर क्या हुआ मैं नदी में नहीं घर पर था तो डरने की क्या बात है यह तो एक सपना था ना मैंने भी पहले यही सोचा लेकिन जब मैंने आँखें खोली तो अंगूठी मेरे हाथ में थी और फिर उसी पल से मुझे हर इंसान का भूध भविश्य और वर्तमान साफ नजर आता है वा यह कमाल हो गया जादू अंगूठी हमारे पा यह तेरे बारे में तो मैं सब कुछ जानता हूं तुझे मैं क्या बताऊंगा किसी अंजान के बारे में बताएगा यह तक पिचर की हिरोई जैसी लड़की है पोल खोल इसकी हैलो तुम जैसे ज्रामे बाजना मैंने बहुत देखे हैं यह सारी ट्रिक्स मेरे साथ काम नहीं करने वाले हलो इस ड्रामे के सबी ट्रिक्स वास्तविक हैं तुम्हें लगता है मैं ड्रामा कर रहा हूं पर मैं प्रूफ करके दिखाऊंगा तुम्हारे नाम में तीन अक्षर है और नाम का पहला अक्षर है तुम अपने माबाप की एक लौती बेटी हो और तुम्हें पपीज बहुत पसंद है तुम्हें एक पाला भी है तुम्हारा फेवरेट नंबर साथ है तुम्हारा फेवरेट हीरो सलमान है और फेवरेट कलर ब यह एनगा। किया हुआ? यार शिल्पा, यह कोई इनसान नहीं है। यह मोंस्टर। मेरे बारे में सारी बाते बता रहा रहा है। लगता है इसने तुम्हें भी बक्रा बनाया है। बक्रे का क्या मतलब? ये विकरान्त है, हमारे कॉलेज का टॉपर, और मेरा बेस्ट फ्रेंड, ये सारा दिन मस्ती करता रहता है, तूने इसके साथ क्या किया? एक्चुली, मैडम ने जो एंट्री मा दी, वो एक्शन सीक्वेंस थी, तो हमारी एंट्री भी दमाकेदार होनी चाहिए ना, इसलिए मैंने ये प्लान किया, थोड़ा दिमाग चला है, इसके कार की नंबर प्लेट से इसका पूरा नाम निकाला, उसके बाद इन्हें फेस्ब अब भी नहीं बतली, और बताओ क्या चल रहा है, क्या रहे, सुना है तू स्टन दिखाती है, मुझे भी तो दिखा, नीचे बग, कौन है रहे तू, चानती है किस से पंगाले रही है, क्या रहे, तेरा मा लेका है, वो नहीं स्टूडेंट है, यहां की नहीं है, छोड़ो स जबान चलाता है तेरी माखी, जगडा तेरे मेरे बीच है, माबाप को बीच में क्यूं खसीटा है, सालग, क्ष़स्टा में क्या तेरी में क्या से बाले थाले में दर्बारा तेरी में के समेंगी है, या था जाहीं को विग अ, क्या द़के बाले है, और फिरा डाता है, जबपने दो passing कना कि यह कॉलेज है कोई देशी दारुका नहीं सर लडाई इसने शुरू कि थी नहीं सर इसने उस लेड़की से बता आप आवाज नहीं लडाई के वक्त तुम यहीं थी ना गलती किसकी थी किसने लडाई शुरू किया चुप मत रहो जवाब दो कि अरे सर तुम्हें कॉलेज से एक हफ्ते के लिए सस्पेंड किया जाता है लेकिन गेर आउट फ्रॉम हिया यहीं तुमने ऐसा क्यों किया वो तो तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड है एक अच्छा लड़का है उस गुंडे की गलती पर तुमने उसका नाम क्यों ले लिया मैं तुमसे बात कर रही हूं कुछ बोलो तुसे क्या हूं तुम रोक्यों रहे हो मेरे पास कोई और रास्ता नहीं था वो दिली शेख तरिंदा है हैवान है एक रास पार्टी में तब से वो मुझे ब्लैकमेल कर रहा है कि वीडियो की सीडी बनाएगा और उसे बेचेगा वो मुझे बतनाम करना चाहता है सिर्फ मैं ही नहीं और भी बहुत सी लड़किया है जिन्हें वो ब्लैकमेल कर रहा है अंकल को बताओ तुमने पुलीस कंप्लेंट क्यों नहीं की उसका भाई लोकल अमेले है बड़ा गुंडा है चोटे हवलदार से लेकर बड़े नेता थक सब उससे डरते हैं तुम घबराओ मात मैं अंकल से बात करती हूं ठीक है अब आप क्या करेंगे अंकल मेरी तो हिम्मती जवाब देती जा रही है बेटी लोग जानेंगे तो क्या कहेंगे कि प्रिंसिपल की बेटी नहीं ऐसा गलत काम किया है अगर दिनेश हैवान है तो उसका भाई उससे बड़ा शैतान है इस बारे में किसी से मदद लूँगा और तो मैं ही बदलाम हो जाओगा तुसे मेरे बारे में तो सोचा होता है अगर जरह भी सोचा दा मिलेमदी पैस अप्र प्रॉबलम में फसтовे हर प्रॉबलम का स्लीशन होता है सर, उसनेमें आपकी बेटी की प्रॉबलम के साथ इतैस आपकी प्रॉबलम भी साल्ट कर दीये तो यहां पर नया मैनेजर आईला है लेकिन जाने बाइए का पुराना खिलाडी है आरे टिकेट ओनलाइन भी गए है आपश्च इस विलीम का स्टार अपना उस्तादे अपूर उसका चेला टिकेट नहीं दिया तो तेरा विकेट गिरा डालेंगा क्या चल टिकेट निकल चल जाने जाने तो तो जानता है ना बोलो गुंडे उन्हें भूल जा यार भूल जा यह क्या रहे तो पहन जी तुझे देख रहे हैं कमसे कम उनसे तो डर क्या वा भिडू क्या प्रॉब्लों में मैं तो एक फैन हूं हम अपने भगवान की फिल्म के लिए यहां जलसा कर रहे हैं खुशिया मना रहे हैं लेकिन कुछ लोग रिलीस से पहले फिल्म की पाइडेट एक सीडी बना मैं आपको मुसीबत में नहीं डालना चाहता हूं कोई मुसीबत नहीं मैं हूँ ना कसम भी क्या उस्ताद की कौन हो रहे तुम लोग यह जगे का कुना कुना चान मर्क्या चलो रहे हैं जबी करो रहे हैं है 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 हुँ हुँ है अब लुक्के नई पिच्छर देखने के तरीके होते हैं दो एक ठेटर में और दूसरा पारेसी करके अप उन्ने अपना आया पहला रास्ता और तूने अपना आया गरत रास्ता एक बार एक बार फर्स डे फर्स चो देख तू सीडी चापना छोड़ देंगा रिलीस से पहले ही पारेटिट सीडी मार्किट में और सारे ठेटर खाली सिर्फ कोने में पंची मिलते हैं वो भी पॉपकॉर्ण आइसक्रीम खाके गुटुर्गु करते रहते हैं क्यूंकि वो सीडी देख चुके हैं सिनेमा अप उनकी रोजी रोटी है और अपनी रोजी रोटी पे आज आए ना तो मा कसम अप उन नहीं छोड़ेंगा समझ गया सही बोले जॉनी भाई यह सीडी नहीं अप उनके गाल पर थमाचा छपा है थेटर वाला घलत नहीं है जो आप उन लोग को टिकेट नहीं दिया चोर तो इधर है यह और डालो सब ठीक है सब जॉनी भाई, जुनी भाई, जुनी भाई तुम बहुत अच्छे हो, मैंने तुम्हारी बहिसती की, जबकि तुमने हमारी इज़त बचाई, काश की मैंने अपने बेटी की परवरिश ऐसी ही की होती, मुझे माफ कर दो, विक्रांद, सर, स्टूडेंट वो नहीं होता, जो कॉलेज खतम करके डिगरी लेकर घर चला जाए, बल्कि वो होता है, जो अपने साथियों का भरोसा जीत है, वी आर्ल अफामिली सर, हलो, क्या सोच रही हो, सोच रही हो कि तुम्हारे सस्पेंड होने पर सौरी बोलू या मेरी बेस्ट फ्रेंट की हेल्प करने के लिए थैंक्स बोलू, मुझे समझ में नहीं आ रहा, मुझे थैंक्स नहीं चाहिए, सिर्फ तुम्हारी दोस्ते कापने, मार डाला, दोस्ती वोस्ती एक तरफ, मुझे तो पार्टी चाहिए, ठीक है, मैं एक बहुत बड़ी पार्टी दूँगे, बिल फाड़ कर मुझे मत देना, किसी पर बिल नहीं भटेगा, क्योंकि वो अनगा के कजन की एंगेजमेंट पार्टी है, प्लीज, तुम दोनों जरूराना. अ, ओके. एए. एए, ये सब दिवाल पे चिपका दे, तू उदर, तू उदर, तू उदर भी कर रहे हैं, एए, पोस्टर ठीक से चिपका, आँ भाई, आँ जा दाओ. आँ जाओ, एए, एए, मुझे बहुत डर लग रहा है, विक्रांद, प्लीज, मैं अंदर नहीं जाओंगी, एए, डरने की कोई बात नहीं है, मौन दाज एकदम कूल है, तू मिलोगे तू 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 महीं पसंद आ जाएंगे, मैं हूँ ना, चलो. आँ ऐसी शहाएंगे, मा chronic ब हम फरस्टाया हम ने हमने पहले किया nos vicky, हम हिमा ενी in first time स्वाइल engine में पहले किया सब्षैरा सब्षैरा नहीं हम first time लग गो में पहले हमारा हुआ पहले हमारा फुरा हुआ सब्षैरा आए मैं मौम यह यह अनगा है यह तेरी क्लास में है तु इसे बहुत चाहता है यह भी तुझे बहुत चाहती है तुम दोनों एक दूसरे को बहुत चाहते हो है ना अरे भाई उन्हें पर तो कुछ बोलने दो हां मॉम मुझे यही कहना था तो मेरी बात भी ध्यान से सुन मैंने तुझे बड़े लाड़ प्यार से पाला है इसलिए होने वाली बहु से मेरी भी कुछ उम्मीदे हैं मॉम यह तुम्हारी उम्मीद से ज्यादा अच्छी है मॉम शेखर को चाय चाहिए तुम पहले क्या करोगी पहले गैस आउन करूंगी दूसरी पहली तुम कार से एक घने जंगल में जा रही हो बारिश बहुत तेज हो रही है और तुम्हारी कार में सिर्फ एक ही सीट पची है अब मैं और शेखर और विकरांद तुम से लिफ्ट ले मैं आप दोनों आ जाना मैं और विकरांद पैदल चलके आ जाएंगे तीसरी पहली मा भूख देखती है और बीवी पर्स देखती है फिर भी सास और बहु एक साथ खुशी से क्या देखती है टाइम सास बहु की सीरियल से पाउब मेरी बात का बुरा मत मानना बेटी बीविया स्मार्ट नहों तो पती कंट्रोल में ही नहीं आते मेरे साथ चलो बेटा तेरा सेलेक्शन तो बहुत खुब है लड़की बहुत ही सुन्दर है कि अन्रगा यह कैसे गिरा इसे वहां रखने के लिए बना किया था ना देखो बच्ची को चोट लग जाती तो मॉम मैं आने का को घर शोड़कर आता हूं ठीक है बेटा संभल कर जाना कर दो जाता है झाल झाल झाल... कि एमेले की कंडिशन क्या है वेरी सीरियस से ऐसा लगता है यह बहुत बड़ी साजिश है इस जहर का असर बहुत खतरनाक है और इस जहर का नाम है एनफ्रेक्स शहर में हाई अलट जारी कर दो एमेले की मौत के बीचे क्या कारण हो सकते हैं हेल्थ मिनिस्टर के तौर पे आपको क्या कहना है सर देखिए यह बहुती गंभीर मसला है इस केस के हर पहलू पर चानबीन हो रही है कुनागार जो कोई भी हो उसे बक्षा नहीं जाएगा इस बाइब आख एड़ा उसे मार नहीं अरे टिंकू क्यों जिया धड़क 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 धड़का रहा है चोटी सी बात पर पर परिशान होता है तू बिल्कुल टेंशन मतले उस लड़के की सारी डीटेल्स मुझे दे दे मेरे आद्मी जाकर उसका जूस निकाल देंग मापने आने तक वो लड़का मर जाना चाहिए बाप रे मुंभाई में कोई कान न कर अरे दादी धीरे-धीरे सीड्यां चड़िये ना तेंशिन मत लीजे भगवान भागे नहीं जा रहे हैं हर कोई जानता है भगवान भागे नहीं जा रहे हैं इसलिए मंदिरों में भीड कम होती है और पबर क्लबों में जैदा होती है चलो चल्दी वरना भगवान क्लब चले जाएंगे पंडिचे अंगा नाम से पूझा देजी ओम रहे है यहां क्या कर रहे है बेटी बीच में पूझा नहीं छोड़ते चल्दी अपने बेटे का नाम लीजिए दादी मैं अभी आती हूं यहीं रुकिएगा ठीक है कहां जा रही है पंडिच जी हाँ बेटी आपने अभी जो पूझा करवाई वो कौन सी पूझा थी यह पूझा नहीं पिंडदान था बेटी अपने बुजर्गों के लेकर आया होगा नहीं बेटी वो अपने एकलोते बेटे विकरांद का पिंडदान करने यहां आये थे किया आने बता एक लिकरांद कब बड़ान थार्पन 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 कार्थ मैं तुमसे कुछ पूछूंगी तो तुम सच सच बताओगे हाँ पूछा क्या अंकल अंटी तुम्हारे सगे माबाप है विख्राथ कि नहीं अनका मतलब कुम के मेले में वो दोनों खो गए थे मैंने उन दोनों को मेले में रोते हुए देखा तो उठाकर अपने घर लिकर आया कि तूमसे सेरिस सवाल पूछ रही हूँ और तुम मजाक कर रहे हो मजाक मैं ही तुम कर रही हो यह कैसा बेवकूफी भरा सवाल है करीब एक घंटे पहले मैंने अंकल और अंटी焦 वाला जी मंदर में देखा उन्होंने उन्होंने तुम्हारा पेंड दान किया हेई, आई यू मैड? तुम्हारा दिमाग खराब हो गया क्या? दिमाग मेरा खराब नहीं है, तुम्हारा खराब है उनकी प्यार में तुम अंधे हो गये हो मुझे तो तभी शक हो गया था जब वो गमला गिरा था तुम्हारी माँ इंसान नहीं है वो जादो करनी है तुबारह अपनी सुबान से ऐसी बात मत कहना वो मिरे लिए देवता है मुझे जान से ज्यादा प्यारे हैं और मैं अनगा प्लीज जरा ठंडे दिमाग से सोचो अगर वो मंदिर जाएंगे तो मुझे बताएंगे और वो मेरा पिंट दान क्यों करेंगे सुनने में अजीब लगता है शायद तुम्हें घलत फहमी हुई है कहीं तो कुछ गडबड जरूर है अम रिली सॉरी प्लीज ऐस एक बात याद रखना मेरा दिमाग खराब नहीं है मेरी आंखे दोका नहीं कहा सकती मैं जूटी नहीं हूं और ये बात भगवान भी जानता है क्या बात है बड़ी जल्दी आ गया तू तो अपने दोस्त के हां जाने वाला था ना हां पर मैं घर आया था आप लोग घर पर ही नहीं थे कहीं गए थे क्या वो तेरे डाड़ी की दोस्त शर्मा जी का एक्सिडेंट हो गया था हम उन्हें देखने हॉस्पिटल गय थे ऐस यह सब छोड़ अपने डाड़ी को बुला ले मैं तुम दोनों के लिए खाना लगा दे थे हुँआ सोरी यार मैं आज नहीं आ सकता अरे पताय तो था कि मुझे अपने बेटे के साथ कुछ समय बेताना है तो कल मिलते हैं न ओके बेटा तुम कब आए तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं आज सुभे आप कहां गय थे वो मेरे दोस्त शर्मा जी है न उनका एक्सिलेंट हो गया चल्दी आजाना ओके? झाल झाल भाईया, फाइल दे दिये, अब मैं वापस आ रहा हूँ, मेरा काम हुआ, मुझे याद है टिंकू, ठीक है, रोज दीन बादाम खाता हूँ, भूलना मत, रुक, रुक, लापता है, दस लाग का इनाम भी है, समझ गया, ये दस लाग तो मेरे, हमें कुछ ने करें इतना है, सर, मैं कुछ बेचने नहीं आया हूँ, तो फिर क्यों आयो, ये फोटो मेरे मॉम डाड की है, इस फोटो के पीछे, जो सीरियल नमबर लिखा है, उससे फोटो की डेट और, देखो बाबा, स्टूडियो बंद की हुए, मुझे दस साल हो गए है, उस समय के कोई इंफर्मेशन मेरे पास नहीं है, अब जाओ, सर, कड़ी हो गए, तो ने मुझे फोन किया था, हाँ, चल, कड़ी है, अंदराजा, यलो, सर, पोछो, बताओ, क्या पुछना चाहते हो, इस फोटो की डीटेल्स बता दीजे, लेकिन, कम से कम उनकी शादी का साल तो बता दो, मैं पैदा हुआ था 1995 में, तो 94 या 93 की फोटो होगी, मैं डूडने की कोशिश करता हूँ, तुम बैठो, चल बता, का मिलेगा वो, पर तुम को नो, और तुम्हे उससे ऐसा क्या चाहि एक, खोखा, एक खोखा है ये, दिमाग कथाई मत कर, ये बता वो किदर है, उसका नाम क्या है, उसका नाम विकरांद है वाई, वो हमें मिल गया है, वो मिल गया है, वो मिल गया है, बार डालो उससे, सच सच, बोल कौन है तू, इनके साथ तेरा क्या रिष्टा है, ये दोनों मेरे मॉम डाद है सर, आप चाहिता मेरा ड्राइविंग लाइसेंस देख लीजिए, कहां से बनवा है नकली लाइसेंस, हां, नकली लाइसेंस, और नहीं तो क्या, इने तुम अपने माबाप कह रहे हो, तुमने का तुम 25 में पैदा हुए थे, तो मैंने उनकी शादी की फोट्र 1997 में कैसे खीची, तो क्या तुम अपने माबाप की शादी के तो साल पहले पैदा हो गये थे, ये तुमारे माबाप है ही नहीं, शराफसे चले जाओ, ये तो मैं तुम्हें पुलिस के हवाले कर दूँगा, निकलो दूसरों की जमीन जाजदात हडपने वाले तेरे जैसे नाचिक पास लॉंडे मैंने बहुत देखे है, चले निकल यहाँ से बड़ी धीर लगा दी इसने आने में आन्टी, विकरांद घर पे हैं? विकरांद तो विकरांद घर पर नहीं है, आप लोग जा सकते हैं ये तुम लोग क्या कर रहा हूँ? बोल, विकरांद कहा है, बोल विकरांदे बोल विकरांद lucky हम जारक वाहँ सुम सोत सुम सकतांदे बिल भीर है व जाँ प्करांदे ये झाल अज़ हुओ एप एप है प्रडिरो, वो झो हो, तो मसे फड़ घड़ा ο कि फड़ कि झीजழे और fl़ कॉष्ष्ष्टरे ए mut . . . . . म जड़ करेस getु हो Sn साक मन मन Daha boarding ईड़ lawyer पतल कुंड बेटा मेरे एक बात सुन, मरने से पहले मुझे तुझे एक साच बताना है वो आप बात में बताईए, अभी हॉस्पिटल चलिये दै बताले लिदो बेटा, ज्यादा समय नहीं मेरे पास, तु हमारा सगा बेटा नहीं है यह जूट है डै तेरी जिंदगी खत्रे में है बेटा, इस चेके से तुरुत भाग जाओ, प्लीज बेटा मेरी बात पानो, तुह बात में सब पता चलेगा, जल्दी से भाग जाओ, मैं आपको छोड़ कर नहीं जाओंगा दैट, लब यू बेटा, लब यू डैट, लब यू डैट, लब लब यू आग मां टो धोडो पानो, दो इस जाख़ो किम आढो किम डाओवा जाओवा ज्याक , बाओवाला ज्वको घमेरगा बिटी, जो मैं rantा है, लगा मोर्गो जडरेप corset में आख़जार लगवां, नहाओ़ावावां, भूच क्वक्षक्षर बढकार एना ही लगक्त हिघ्ट ला दो हम उरे नई तुट कर घृट अ ए actा पेस में कर दो कर दो कर दो हुआ खूआ घ्रिस का भीक कर दिए क्या इंपॉसिबल अभी कुछ घंटे पहले मदुरवाड़ा के घर में एक मास मडर की देग कात करने पुलीज गई थी वहाँ उन्हें एक बॉड़ी मिली जिस पर जे का सिंबल बना हुआ था यह अंसारी की बॉड़ी थी अच्छा यह बताई उसेरिया का इंस्पेक्टर कौन है एक लोकेशन चार गोली के घाव छे डेड़ बॉड़ी आठ घाव चाकुके इन सारी वार्दत का इकलाउता सबूत यह सिर का बाल इस तो आप ही का बाल है सर मेरा है जी साब तेरे को कैसे मालूम आपका बाल दिन हाई नहीं करते है इसा ही क्या जी सर इस केस को हैंडल करने के लिए हैदराबास से एनाइए अफसर आए आप से यह केस वो समा लेंगे मेरे रहते स्पेशल पुलिस क्या करेंगी कि अच्छा कितनी देर में आए यह केस तुम देख रहे हो ना मुझसे ज्यादा बेश्ट और कोई नहीं है सर इस केस के बारे में तुम्हारा क्या कहना है कोई सुराग मिला तुम्हें सर पत्थर को भी निचोड़कर पानी निकल लेता हूं मैं यह केस तो मेरी लिए हलवा 15 लोगों ने आकरपूरी फैमिली को मार डाला दो तीन महिनों में पकड़े जाएंगे यहां 15 लोग नहीं आये थे बस चार या पांच लोग थे इस फैमिली से एक मेंबर गायब है पहले उसे खोजो यह खोली किसी सीनेमा के सेट जैसा लगता है सर पूरा का पूरा मैडल से भरा हुआ है कराटे में ब्लैक बेल्ट बॉक्सिंग का डिस्ट्रिक चैम्पियन घर के हर हिस्से में छुपाए गए एक दो हथियार जैसे उन्हें पहले से मालूम था कि हमला होगा इन घर वालों का रहन सेहन इस घर की बनावट से मेल नहीं खाता कुछ तो कड़वड है टकी गाय यह मामूली आदमी नहीं है कितना खून खराबा इस बॉड़ीज को पोस्ट मॉटम के लिए बिश दो और रिपोर्ट्स मेरे आफिस बिशवाओ तेरे साथ बहुत बुरा हुआ टिंकू मैं ही जिम्मेदार हूं तेरी इस मात के लिए उसी दिन उसे मार दिया होता तो आज तु जिंदा होता पर मैं उसे छोडूंगा नहीं मार डालूगा उसे जान से मार डालूगा उसे कौन है इधर का लोकल है मिले तुम लोग अब तक कहा थे क्या कर रहे थे तुम्हारे पास चार घंटे हैं उसे पकड़ कर लाओ वरना पूरे शहर में आग लगा दूंगा जब तक वह पकड़ा नहीं जाता ये बाडी कहीं नहीं जाएगी इंकू को नीचे रख रख दो हमें हमारा काम करने दीजिए इस बाडी को पोस्ट मॉटम के लिए भेज दो हां सर ए तुजो भी है लगता है मेरे बारे में नहीं जानता तीन लाग सपोर्टर्स है मेरे पूरा शहर चानकर जिसने मेरे टिंकू को मारा है उसे तेरी आखों के सामने मारूंगा मैं आपके पीछ तीन लाग होंगे पर मैं पूरे देश की सुरक्षा के लिए जिम्मेदार हूँ ले जाओ ये बॉडी ठीक है ले जाओ लेकिन पुलिस उसे ढूंड़े उससे पहले मेरे सामने उसे लेकर आओ पता नहीं तुम कौन हो मेरी जिन्दगी में क्यूं आया हो आखिर मेरी माबाप को इतनी बेरहमी से मारने की क्या वज़े थी और आज तक तुमने मुझे अपना असली रूप क्यों नहीं दिखाया कौन हो तुम और मैं कौन हूँ मेरा असली रूप ये है कि मैं तुम्हारा रखवाला हूँ 2400 घंटे तुम पर नज़र रखने वाला तुम्हारा नौकर हो जो मर गए वो तुम्हारे असली माबाप नहीं थे उनसे तुम्हारा खून का रिष्टा नहीं था जिस मालती देवी और चंदर शेखर को तुम अ नमस्कार मुंबई बंबलाष्ट के मुख्य अपरादी अयूब को उसके दो साथियों के साथ मुंबई पुलीस ने ग्रिफतार किया जैसा कि आप सब जानते हैं इस बंबलाष्ट में 2050 लोगों की मौत हुई थी अपराधियों को पुने के यरवाणा जेल में रखा गया है अयूब मुंबई के अंडर वर्ड डॉन जहांगीर का भाई है और यह माना जाता है कि उसके अपराध जगत का पारिज भी हमने उसे पबलिक के बीच में जाने से मना किया था मगर वो नहीं माना अब गयाने जेल जहांगीर भाई की इंडियाने से पहले उसे बार निकालना होगा वर्ना अपनी खैर नहीं वो अपनी ससुराल में नहीं है सेंट्रल जेल में है पर कुछ तो करना होगा जब तक वो जेल से भागेंगे नहीं कोई कुछ नहीं कर सकता अजपोर अजब कोकцевा की पाले अजब कीज़ब कीज़ब अजब अजब के शाओ user design 往อच के चैंब चैंब एए भगोडों, इस तराफ. मेले में बड़ा वाला जुला देखा है? कितना उचा होता है? बचमन में बैठे होगी? ये जेल भी वैसा ही है. अगर एक बार आ गए, तो हमारे कहने पर ही जाओगे. यहां से भागना मत, वरना मारे जाओगे. यहां आण रहे है? एए रुक जाओगे. सरेंडर कर दो, वरना सारा बारूज सीने में उतार दूँगा. पास मता ना, पंदू निशे भेक, बना कर्दन काटू गाटकी. मेरी परवा बत किजिए, सर. इसका चेल से भागना बहुत खतरनाक है. आप शूट किजिए. शेकर, तुम ठीक हो ना? जी. इन्हें हास्पेटल ले जाओ. शेकर? आप उसकी जिंता मत किजिए, मैं समाल लूँगा. तैंकी, तैंकी सो मच, सर. होम मिनिस्टर. आप मामली आदमी नहीं है, सर. आपने उस बुजिम को तो आराम से मार दिया, लेकिन याद रहे, इससे आ आप पुलीस वाले इसलिए बच जाएंगे. अगर उन्हें वो नेक्स लाइट मिल गया, तो वो उसे नहीं छोड़ेंगे. उसका इलाज है मेरे पास. उसे यहां से बहुत दूर भेज रहा हूं, मैं. ठीक है. गुद मारिं, सर. हाँ, सौ साल जी होगे. अभी तुमारी बा मार्शल आर्स ट्रेनर, शाप शूटर, तीस टोलियों को ट्रेन किया इन्होंने. जब इनका अंदोलन हिंसक हो गया, तो उसे छोड़कर इन्होंने आत्म समर्पन कर दिया. दाज्जूब मत किजिए, सर. हमारे सर ऐसे ही है. हर एक का बायो डिटा हमारे सर के दिमाग में फ बहुत बोल रहा है. हमने सोचा था अब तो जिन्दगी जेल में ही कटेगी. आपने हमें रिहा करके इसके साथ एक नई जिन्दगी जीने का मौका दिया है. हम आपका ये कर्स कैसे चुकाएंगे? इस बच्चे को पढ़ा लिखा कर अच्छी जिन्दगी दीजे. इतना ही क भादी है. आपका येशिया में आपका ये झादी है. नब रहा है. कि वीजे जिन्स तामनी धे मेन्दगी साथा का विर ओाह swag येक. अजिन्सकेंग से चर्णाइशी में आढ़ा है. उन्सकाव Surprise… Surprise. दस दिन के लिए, सिर्फ 10 दिन के लिए… हम बाहर कर चले गे तूने हमें इतना बड़ा Surprise दे दिया हमारा नाम सुनकर हर तरफ हर कम मच जाता है पूरी दुनिया डर से कांपती है लाखो लोग हमें नींद में भी सलाम करते हैं इसके बाद भी हम अपने एकलोते भाई को मौत से नहीं बचा पाए। उन्होंने तुझे कुट्टे की तरह मौत के घाट उतार दिया। हमें खबर किये बिना इसे जेल से बाहर निकालने के प्लान को किस ने अंचाम दिया था। कौन है वो? कौन है वो? सर्प्राइज। हमारे भाईर के हत्यारे का कटा हुआ सर। हमें कल सुमें तक यहां चाहिए। कौन लेकर आएगा? मैं लेकर आऊँगा। उसका सर मैं ला कर दूँगा अपाजान। चाचू के कातिल को तो मैं ही मारूँगा। शाबाज बेटा। शेर का बेटा शेर ही होता है। जाओ उसके घर की खुशियों को मातम में बदल दो। जाओ बेटा। फकर से करो जाओ। जाओ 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 मर गया, साला। ये क्या बोल गया। पर ये है तुम्हाओ हे रुख जा। क्या बोला तुन्हे। अबोट क्या दुआ लगत दूरा? क्या दूरा दबूरा दबूर? हुआ हग लग इंग ज пош der है हई trouもし व closure हुआ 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 ह। हुआऑ हुआ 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 मिस्टर विकरम सिना उनकी बॉडी काफी जल चुकी है हालत बहुत खराब है क्या तुम मुझसे वादा करोगे कि तुम हमारी बच्चे को लड़ाई जगडों से दूर रखोगे वादा करो तुम्हारी इस कुर्बाने की कसम इस पर आज भी नहीं आने दोंगा सिता विकरम सिना आपके लिए फोन सर्प्राइज सर्प्राइज देख्या कीमत चुकाई तुने तेरी छोटी सी गोली का सिला तुझे ये मिला सर्प्राइज पेचारा बीवी से हाथ दो बैठा और अब तेरे बेटे की बारी है तेरा बेटा मेरे कपसे में उसे फासी पर लटकाऊंगा और तुझे जेल की सलाकों के पीछ डालोगा जिंदगी भर तुझे वहां ना सड़ाया तो मेरा नाम विकरम सिना नहीं जांगेर अरे मैं हूँ घना जंगल और तु एक घास का तिनका जंगल घना क्यों ना हूँ एक छोटी माचिस की तिलियों से भस्म कर देती है अगर तुझ में हिम्मत है तो हमारे बेटे को छू के दिखा तेरे विनाश की घड़ी शुरू होती है गिंती शुरू करते है टिक टाक टिक अवे जा सर यह आपको क्या हो गया है आपका इक छोटा सा बच्चा भी है आप इसके बारे में तो सोचिए शेकर तुम्हारा बेटा मरा नहीं है आजसे यह तुम्हारा बेटा है आज के बाद इससे मेरा कोई रिष्टा नहीं सुभाश तुम्हारी मदद करेगा अब तुम लोग जाओ अब जाओ ना सुभाश बुली सर इनका ख्याल है जी सर केस की सारी बहस सुनने के बाद और सारे सबूतों को मद्दे निजर रखते हुए कोड का फैसला ये है कि इकबाल को बाइज़त बरी किया जाए साथ ही अदालत पुलिस को ये सलाह देती है कि मासूम इकबाल पर केस खत्व करके असली मुझरिम को कोड के सामने पेश किया जाए सारी सर कि मिल्एव foul प्रम पेश जाए कि मिल्एगा हुए । कि अ झाहा हुआ जाओ झाहाु हुआ। कि अब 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 मारा बेटा बाई हमने हर जगा खोजा और हमें बस यह फोटो मिली है लेकिन बच्चे का कुछ भी पता नहीं चला तो पता करो खोशते रहो शहर के हर इट में खोजो मुल्क के हर कोने में खोजो हमें वो चाहिए हमारे बेटे और भाई के रुख को तभी सुकुन मिलेगा जब उस बच्चे का खोन बहेगा खोजो उसे आज 18 साल के बाद भी उसकी आग नहीं बुझी वो तुम्हें आज भी ढून रहा है तुम्हारे बच्चपन के फोटो पर उसने तुम्हारे जवानी का चहरा बनाया और पूरे देश में तुम्हें ढून रहा है जिससे भी तुम्हारी शकल मिलती है उसे मार डाला वो तुम्हें ढून लेगा यह पासपोर्ट रख लो इसके अंदर चार देशों की वीजा लगे हुए और वो ATM कार्ट जितना चाहे खर्च करो यह सब तुम्हारा पैसा है बेड़ा ऐसी जगह चले जाओ जहां तुम एकदम सेफ हो मेरी बात माल लो क्यों मैं भाग जाओ और अगर उसने ढून लिया तो फिर से भाग जाओ बार बार आखिर कब तक इन ही हाथों में मेरे माबापने दम तोड़ा है एक ही पल में उसने मेरी जिन्दगी तहस नहस कर दी मेरे डाड ने मुझे कायर नहीं बनाया है उन्होंने मुझे सिपाही लड़ना सिखाया है नहीं छोड़ूंगा कभी नहीं छोड़ूंगा मैं उनसे भागूंगा नहीं अब भागने की बारी उसकी है जब तक जिन्दा रहेगा पचताएगा कि उसने मुझसे दुश्मनी मोल ली मैं उसे दिखाओंगा एक बच्चा एटम बॉम कैसे बन सकता ह मैं नहीं जानता विक्रम से नहां कौन थे नहीं जानना चाहता हूँ मैं बस विक्रांत हो और मैं चंदरशेकर पशुपती का बेटा हूँ विक्रांत उससे बतला लेने के लिए सपने में भी मत सोच तु भाग जा बेटा आपने मुझे बचपन से देखा है आपने सिर्फ एक वादे के लिए इतने साल बिता दिये पूरी जिंदगी मेरी हिफाज़त की फिर भी आप मुझे समझ नहीं पाए आप चाहता है मैं डर के भाग जाओ इतने सालों तक वो चुहे की तरह बिल में छुपा बैटा था इसलिए कोई उसे खोच नहीं पाए लेकिन अब उसे मेरे लिए बाहर आना पड़ेगा और वो आएगा मैं उसके लिए जाल बिच्छाओंगा और अगर आपको लगता है कि मैं कोई बेवकूफी कर रहा हूँ तो ये लीजिए ये कार्ज उठाईए और शहर छोड़ कर जाईए वरना मेरा साथ दीजिए क्या मैं आपको चाचा बुलाओ बेटा मैं तुझे जहांगेर के पारे में सब बताऊंगा लेकिन तुम्हें और तुम्हारे दोस्तों को साथान रहना होगा वो इंसान नहीं है हैवान है वो छोड़ो मुझे ये कलब है छोड़ो मुझे सर्प्राइज तुम्हें हमारा काम आदाधूरा क्यों किया तुमने जो काम करने को कहा मैंने कर दिया है अब इससे जादा मैं नहीं करूंगा लेकिन तुमने वो नहीं किया जो हम चाहते थे जब उस पौडर का सैंपल हमने हैदराबाद में इस्तिमाल किया तब उसने सो लोगों को भी नई मारा हमें चाहिए ज्यादा खातरना ज्यादा जहरीला और ज्यादा टाकतवर एक हिंदुस्तानी होते हुए आतंक वादियों के लिए काम करते हो तुमें शर्म नहीं आती हे ब्लीज सर्प्राइज हिम सर्प्राइज हिम हेई और किस किस को सर्प्राइज चाहिए मन मारो हमें मत मारो जैसा जहर कहोगे हम वैसा ही जहर बना के देदें के तुम्हे वो क्या होगा जैविक हथियारों में वो सबसे खतरनाक होगा बुटालिनम टॉक्सिन वा बुटालिनम टॉक्सिन हमें वही चाहिए चहागीर खान, इसके बारे में तो आप सब जानते ही हैं, दुनिया के दस most wanted criminals में से दूसरे नमबर पर है, 1995 के serial bomb blast में ये मुख्या रूपी था, 1997 में जेल से भागते समय उसका भाई, और उसके बाद उसका बेटा एक accident में मारा गया था, और तभी से वो कानून की निगाह से चिप चिप कर अपने अपराज के सामराज्य को पहला रहा है, United States के Department of Treasury के intelligence ने हमें ये बताया है कि इसने पाकिस्तान के किसी आतंकवादी ग्रूप से हाथ मिला लिया है, इतने सालों से वो बहुत से देशों में छुपता रहा, लेकिन हाल ही में उसे वाइजाग में देख विकरांद और हाल ही में वाइजाग में मारेगे चंदर शिकर और मालती देवी का बेटा विकरांद, दोनों एक ही हैं, जहागीर ने उस लड़के विकरांद को मारने के इरादे से ही वाइजाग में हमला करवाया, सब विकरांद की बाड़ी तो मिली नहीं, क्या उसका वाइजाग में हुए हमले की रात, उसके साथ एक आदमी मौजूद था, जिसके सीसी टिवी फोटो हाइदराबाद वाले टोल नाके पर मिली है। इसी लड़के को खोजने के लिए जहांगीर और उसके आदमी जमीन आसमाने कर रहे हैं। ये हमारे लिए सही समय है। जहांगीर को उसके बिल से निकालने के साथ साथ, इस लड़के को बचाना भी बहुत ज़रूरी है। अब हमारे सामने दो सवाल है, उस लड़के की मदद किसने की और अब वो कहा है। उसे खोजो, इलाके को च्छान मारो। मिस्टर विठल, विक्रम सिनहा की जिन्दगी की सारी डिटेल मुझे चाहिए। ओके सर। आप सब तयार है। तयार है। सलाम वालेकुम जांगीर भाई। वालेकुम सलाम। हिंदुस्तान में आपके होने वाले ऑप्रेशन का हमारा मुल्क बेता भी से इंतिजार करता है। लालेकी जान तुम अभी तक ऑप्रेशन शुरू कही को नहीं किया। यह ऐसा वैसा ऑप्रेशन नहीं है। इसमें कमाल का हथियार यूज होगा। जब हम उस हथियार का इस्तिमाल करेंगे तो दस, बीस या सो नहीं बलकि लाखो लोग एक साथ मारे जाएंगे। सर्प्राइजिंग। डक्टर खान, इधर आईए। यह जैवी खतियार है। एक रसायनिक खतियार। गन और बम से लड़ने की बजाए बैक्टीरिया और वाइरस ज्यादा खतियार है। जिससे एक साथ लाखों लोग खतम हो सकते हैं। और इसका नाम है बॉटूलीनम टॉक्सिन। इसके सिर्फ एक ग्राम से तस से पंद्रा लाख लोगों को एक साथ मारा जा सकता है। यह ओप्रेशन हमें इतना सभाब देगा कि जन्नत के सारे रास्ते हमारे लिए खुल जाएंगे। शबास चांगीर भाई। तुम्हारी वज़ा से हम खुदा के सामने सर फकर से उठा सकते हैं। हम तुमसे दस दीन में हिंदुस्तान में आके मिलेगा भाई। खुदा हाफेज। मैंने तुम्हें बहुत मिस्किया। मैंने तुम्हें बहुत मिस्किया। तुने तो हमारे फोन फिक पाती है। अब क्या करें। अब से हम यह यूज़ करेंगे। हो सकता है हमारे फोन स्टैप्ट हो। बहुत संभल कर रहना होगा। अब तुम क्या करने वाले हूं। शिकार। मैं शिकार करने वाला हूं। मैं उस वहशी दरिंदे को उसकी मान से खीच कर बाहर लाना चाहता हूं। तभी मेरे माबाप की आत्मा को शांती मिलेगी। मेरी बात मानो अनगा। यह जगह सेफ नहीं है। अपने माबाप के पास लौट जाओ। तुम अपनी जान क्यों खत्रे में डाल रही हो। जब तुम मेरे साथ हो विक्रांद, तो मुझे खत्रा छूबी नहीं सकता। अब जीना हो या मरना, सब तुम्हारे साथ। तुमसे दूर रहकर, एक पल भी नहीं जीपाऊंगी मैं। वाह, हमारा हैत्राबाद, क्या खुश्बू है इस मिट्टी में। उपर वाले के सामने किसी की नहीं चलती। हमने सारी दुनिया चान मारी। पर उसने हमें कही और न भेज कर इन दो खास कामों के लिए हैदराबाद की जमीन अता की। अवल, अपना ओपरेशन शुरू करना होगा भी। दूसरा। माफ कर दो भाई, माफ कर दो, मेरे जंगुल में एक बार आने के बद कोई भी पचन नहीं पाया भाई, ये साला पहली बार हुआ है। कोई तो उसके साथ है भाई, कोई तो है। एक मौका और दो भाई। क्या कर लोगे? मार्केट के सारे मवालियों को जमा करके उसे ढूंड निका लूँगा। वो पिल्ला चाहे किसी भी कोने में छुपा हो उसे ढूंड कर आपके कटमों में फेग दूगा भाई। तो तुम हमें सर्प्राइज करोगे। यही आपका घर है। आप लोगों के पास बस दस दिन का टाइम है। फिर हम आपका हर सैंपल टेस्ट करेंगे। और उससे मिनिममम एक हजार लोग मरने चाहिए। तभी आप लोग घर जा पाएंगे। जहांगेर। पिछले 15 सालों से वो कहीं नहीं दिखा है। फिर भी हर देश में उसके आदमियों का जाल पहला हुआ है। अपने आदमियों के जरिये उसने हर जगा धहशत पहला रखी। उनमें से एक है जो हैदराबाद में रहता है। रसूल, जमीन पर कबजा, घैर कानूनी हत्यार, जिस्म फरोशी। यही धंदा है इसका। रसूल से मिलने के लिए काफी पापड बेलने पड़े। तब जाके मिला। कौन है तुम लोगा, क्यों पकड़ा मेरे कूँ। जहांगिर की डीटेल्स। तुम तो ऐसे पूछता है जैसे कोई गली का कुट्ता हो। तुम लोग कभी जहांगिर को देखा भी है। मैं बोलता है, प्लीज। प्लीज मेरे को मत मरो। उसके बारे में जो भी पता है बोलता है। जब भी जहांगिर को काम होता है तब ही वो खबर पहुचाता है। खबर कौन लाता है और वो कहां मिलेगा। भीकु भाई, जहांगिर भाई का खास आदमी। नेक्स्ट मीटिंग कहा है। भोल, बताता है याद। जब तक वो नहीं मिलेगा, मैं यहीं धर ना दूँगा। अपने भाई के हत्यारे को जब तक मार न दूँ, मैं कहीं नहीं जाओंगा। जादा लफड़ा किया न, तो MLE की पोस्टी नहीं, तुम भी जाओगे। इस मामले में तुम्हारा पढ़ना ठीक नहीं है। उसे खोजने का काम तुम ना करो, किसी और को लगा दो। अरे क्या कर रहे हो चुनाओ सर पे है, इस समय रिस्क मत लो। मैं एक आदमी को जानता हूँ जो यह काम कर सकता है। कौन है वो। करता कर आद में एक वो। पुर्पाल अब ये मुर्गी बक्रियों को किड्नैप करना बंद कर दो समझे तुम क्यों कि तुम्हारी मार्केट में कोई वैल्यू नहीं बंदर क्या जाने है अध्रक का स्वाद येलो बॉस तुम्हारा अगला शिकार तुम्हारा अप्लेकार तुम्हार फन्क्रियों कर उल्यून तुम्हारी झाल Н seminar मॉन्डा मार्केट इस मैप के हिसाब से मार्केट के टोटल तीन रास्ते हैं अगर कोई एक इस उंची बिल्डिंग से बाकियों के साथ कॉडिनिट करे तो तीनों एक एक रास्ते पर निगरानी रख सकते हैं हमें बहुत कैफुली काम करना होगा किसी भी कीमत पर गलती नहीं होनी चाहिए इस बिल्डिंग पर बबलू नजर रखेगा एक्जिट ए पर मैं एक्जिट बी पर अनगा और एक्जिट सी पर चाचो वो किसी भी रास्ते से अंदर घुसे उसकी आने के बाद हमारे पास दस मिनिट होंगे उन दस मिन्टों में वो आँखों से गायब नहीं होना चाहिए हम सब फोन पर कॉन्फरेंस कॉल पर होंगे पुलीस भी हमारे पीछे पड़ी है सो वी शुद बी वेरी कैरफू सुन बबलू तुझे कोई दिख रहा है क्या अभी तक नहीं दिखा मुझे बी अलर्ट अनगा, चाचा आप नोनों रेडी है ना आम रेडी, इस एंट्रेंस को मैं संभाल लूगी मुझे ऐसा लगता है कि वो कली से आएगा एक बात का खयाल रहे वो यहीं पर आएगा तुम इस नहीं होना चाहिए ध्यान रखना अनगा, अनगा, उसका चेहरा देखकर कंफर्म करो वो इस नहीं होना वेक्राथ, वो बीगूे वो वही है द्यान से सुनो उसका पीछा करती रहो चाचो अनगा के पास जाहिए गाइस वी शुड नॉट लूज है पब्लू जल्दी से बाइक निकाल कर यहां पर आजा हाँ ठीक है अभी आता हूँ चाचो चाहे जो हो जाए वो हाथ से निकलना नहीं चाहिए तुम फेक्र मत करो एक्सक्यूज मी लाइटर है क्या पर कमेर्क्स चाहचो चाहचो अपको कुछ नहीं होगा चाहचो न कौछ नहीं होगा चाहचो छचू अब देख करने चाहचो आता हो पक्राप हो जाचु जाचु नहीं होगा हाँ है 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 जाचु अबॉल है ओग ए हां बॉल हॉस्पिटल से अंकल का सामान ले लिया लेकिन उनका फून गायब हो गया, तुने ठीक से चेक किया था हां किया लेकिन शयद मार्केट में गिरिया होगा मार्केट में गिरा ऑ नो कुछ तो कड़बड़ है, अने गा क्या हो अविच एजगह आरे लिए ठीक नहीं है क्या हो गया निकलो फिर बतातां खेंगे बाद से सब्सक्राव था है को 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 विक्यी संभाल कर आणा बिजब तक मैंना बुलाओ हम बाहर मन आणा कि अली सब्सक्रावल करो हुआ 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 है अन्नोन नमबर हेई फोन क्यों नहीं उठा रहा दारुपी के सो गया था क्या वो सोया नहीं है जहांगेर मैंने उसे सुला दिया सुप्राइस्ट मुझे तो पहचान ही लिया होगा तुने विक्रांत जहांगेर खान का जानी तुष्मन वाँ क्या सर्प्राइस है तू तो अपने बाप का भी बाप निकला तेरे बाप ने अठारा साल पहले जो अकाउंट खोला था वो तेरी मौट से बंद होगा उस अकाउंट का बैलन्स सेटल करना है मुझे और वो तेरी मौट से ही होगा अभी नन्ना बच्चा है तू अपनी जान बच्चाने की कोशिश कर बच्चे भाग जा भाग जा ए जांगे मुझे कोई स्कूल जाने वाला बच्चा मत समझना मेरे पिता ने खतरों से खेलने के लिए मुझे बच्चपन से तयार किया Your time starts now अपनी उल्टी किंती शुरू कर दे टिक, टॉक, टिक, टॉक, टिक उसके मुँ में जी पीएस क्यों डाला? अब उसकी हर हरकत पर हमारी नजर वोगी यस सर, तुम्हे अभी केरल जाना है तुम्हेरे इंस्ट्रक्शन्स फॉलो करना, ओके? ओगे सर, गुड़ लग एक हफते के अंदर ही हम अपनी मंजिल तक पहुँच जाएंगे अब और ज्यादा होशार रहने की जरुवत है हिनाय, CID, टास्क फोर्स, आर्मी, सब लोग हमें ढून रहे हैं इन सब से हमें बचना है हमारे पाकिस्तान के जिहादियों के लीडर्स को यहाँ पाहुचने में कोई तकलीफ ना हो, यह देखना अब तुम लोगों का काम है वाँ, यह सर्प्राइज तो कमाल है इतने सालों से सिर्फ एक काम के लिए तुम्हें पालते रहे हम वो जोटा पच्चा है, जिसकी मुझ पर पाल भी नहीं आये है उस बच्चे को तुमने भागने दिया इस गलती की सिर्फ एक ही सजा है यह सर्प्राइज तो मुझे भी सर्प्राइज कर गया ले जाहाओ, इसे बंगले के पीछे दफना दो और अब आंथनी को खबर कर दो कम आनथनी बचारा हिल्स यह कौन सी जगह है यार बापरे चा जगह है फूट जंगल है क्या वो मुटा नक्सलेट था जीपीएस तो हमें यही जगह दिखा रहा है कुछ तो गड़बड है चल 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 कोई आ रहा है चल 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 हाँ इतनी सुनसान जगे में वो लो पहरा क्यूं दे रहे इसका मतलब जहांगे रंदर ही है मेरे वापस आने तक मैं में ही रहना ठेक है जेट खुलो असलाम वाले कुम भाई वेलकम तो इंदरस्तान जागेर भाई लाले की जाद दिल खुश कर दिया पूरी दुनिया में फैला हमारा जेहादी लोग तुमारी से रह देखता है हर कोई तुमारे आउपरेशन के बारे में बात करता है चुक्रिया भाई चुक्रिया ठीक एक हफते बाद वो बायो केमिकल गैस बनके तयार हो जाएगी और उसका इस्तिमाल होते ही यह हिंदुस्तान कब्रिस्तान बन जाएगा आप लोगों की खुशियां और बढ़ाने की खातिर हमने दो बॉलिवूड स्टार्स को बुलाया है बॉलिवूड स्टर्स अमारी तरफ से सर्प्राइग हमें यहां से निकलना होगा मैं सब बात में बताऊंगा चलो अरे बापरे यह क्या पुलीस और सरकार क्या कर रही है इस सब में उनके भी कुछ आद्मियों का हाथ होगा सिर्फ चार दिनों के अंदर वो एक केमिकल वेपन बनाकर उसे इस्तमाल करने का प्लान बना रहा है पुलीस को बताने से भी कोई फाइदा नहीं होगा उनका कोई खबरी हमारा प्लान जहां गरे तक पहुंचा देगा मैं तो सिर्फ अपने माबाब की मौत का बदला लेना चाहता था पर इसके इस खतरनाक प्लान से पता नहीं कितने सारे बच्चे अनाथ हो जाएंगे मैं उसे बिलकुल नहीं छोड़ूँगा लेकिन उस वहशी को रोकने के लिए हमें सपोर्ट चाहिए है चाचो ने हमें कुछ काड्स दिये थे ये ले बैंक मेनेजर का काड्स हो सकता ये हमारी मदद करें ठीक है मैं बैंक जाकर मैनेजर से मिलता हूँ शायद वो हमारी मद बेंग गया है सर मैं भी निकलता हूँ वहां के थाना इन चार्ज को भी बुलाओ जो कहा था वो याद है येस बॉस घुस के क्या कहोगे एट्स अब बोलोगे और मैं बॉस घुसते ही सीजी टीवी कामेरा तोट डालूँगा और उसके बाद मैनेजर को भी पकड़ लूँगा एक जैक्ली अगर यह ठीक से किया तो लाइफ टाइम सेटलमेंट्स आगे बढ़ो अगे बढ़ो अगे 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 कि अरे इधर आप यह लाइन में क्यों खोड़े हो हम क्या यह नए पात्सों और दोहजार के नोट लेने आएं बॉस अभी बैंक मैनेजर अपने कैबिन में गया है तो हमने सोचा टाइम वेस्ट क्यों करें क्रेट काड़ एप्लाई कर देए अब सीची टीवी केमरा बहुत दुखपर लगाता इसलिए तोड़ नहीं पाया इंट सब लोग जमीन पर लेट जाओ आपने लेट को जाए ओ हम को नहीं लेट ना था है तुम लोग क्यों हो गया सब आप है तो कहें तो मास को लेको लोग खड़े हो जाए अभे मतलब ये जिनके पास गन नहीं वह खड़े हो जाए कि तुम्हारे क्या कमर में दर्ध है आप ही तो अभी कहें हैं कि जिन लोगन का पास गन है खड़े हो जाए हमरे पास गन है इसकी मां की आख अब इस बुढ़ा पे में गन कैसे चलाओगे मैंने हर गन वाले को नहीं कहा था बैंक लूटने वाले चोरों को कहा था अब तुम क्यों खड़े हो गया सब मिलकर इस बच्चे की जान लोगे क्या कौन तुम ली वाली का बाली हों इस बाइन चलो उसने आपका गाल कुँछ अबता तो पकड़ा इसे अब सहला या नहीं यहां की मख्योड आई है यहां तो चोर लुटेरों की लाइन लगी हुई है कि अब तो नहीं नहीं विक्रांथ बहार आजाओ हम से डरों मत हमें सब मालूम है इन फाइक हम तुम्हें बचाने आए हैं विक्रांथ मेरी बात मानो बहार आजाओ पुलिस तुम्हारी दिश्मन नहीं है तुम्हारी दोस्त है प्लीज भरोसा करो कैसे भरोसा करो मैं चाहता तो तुम्हें पकड़ सकता था और तुम्हें कुछ बात करनी है प्लीज बहार आजाओ बताइए क्या चाहिए आपको क्यूं पकड़ कर लाएं मुझे यह उस रोज तुम्हें किसने बचाया अब तक कहां रहे और क्या किया तुम्हारा प्लैन क्या है ये सब नहीं पूछूँगा लेकिन तुम्हारी जिन्दगी अब खत्रे में है तुम्हें हमारी सिक्यूरिटी की दरुरत है मुझे सिक्यूरिटी क्यों जब मेरे माबाप मर गय तब कहां थी आपकी सिक्यूरिटी मैं अपनी हिफाज़त खुद कर सकता हूँ इस काबिल हूँ मुझे जाने दीजिए तुम्हें नहीं जाने दूँगा अकेले बदला लेने का खयाल अपने दिमाग से निकाल दो सर आपका फोन हाँ बताओ विठल आपका अंडाजा सहीता सर अच्छा ऐसा ओके कहां है वो मुझे वो लड़का चाहिए कहां छुपा रखाया उसे देखिए आपको बार बार बताया है कानून लगू करने का तरीखा होता है ओफिसर जिस कानून की तुम बात कर रहे हो मैं ही उस कानून को बनाता हूँ रूल मेकर भी मैं हूँ और रूल ब्रेकर भी मुझे कानून मत सिखा उसे मेरे सामने लाओ आखरी बार समझा रहा हूँ पुलिस के काम में दखल मत दो ये फोन तेरे लिए है जा जा कर उठा अलो गड़ाफनून सर ओके सर सिर्फ तस मिनट मिलेंगे तुम्हें इसे कहते हैं कानून मैंने आपके भाई को नहीं मारा जानता हूँ मेरे भाई को मारने वाले ही तुम्हारे माबाप के कातिल है ये भी जानता हूँ और अगर वो मेरे हाथ से बच गए तो तुम उन कमीनों को मत छोड़ना, चुन-चुन कर मारना उन्हें. उसके बदले में तुम जो भी चाहो, मैं तुम्हें दूँगा. मैं जो भी कहूंगा वो आप करेंगे. मेरी जबान है मेरी गैरंटी. ए, अपनी अपनी बंदू के भेंग दो, वरना ये M.L.A. जान से जाएगा. कोई बाहु बली मत बनना, अपनी बंदू के भेंग दो, भाया, देश के सेवक को मरवाओगे. विक्रांथ, M.L.A. को छोड़ दो, तुम्हारी भलाई इसी में है. मुझे अपनी भलाई की चिंता नहीं है. तुम्हे अपने पिता की भी चिंता नहीं है? मतलब विक्रम सिनहा, वो अभी मरे नहीं है, वो जिंदा है. जानता हो तुम्हें यकीन नहीं होगा. विक्रम सिनहा के एक्सिनेंट में मौत से दो साल पहले, एक फाइरिंग में उन्हें गोली लगी थी. तब उनके दाहिने पैर में स्टील रॉड पड़ी थी, यह हमारे रिकॉर्ड में है. लेकिन जब उनकी पोस्ट मौटन रिपोर्ट आई तो वो रॉड नहीं थी. ये बात तहकीकात से पता चली है. विक्रम सिनहा की पढ़ाई, पुलिस ट्रेनिंग सब केरल में होई थी. इस बात के सच्चाई का पता लगाने के लिए हमने वहाँ एकादमी भीजा. मेरा शक सही निकला. मेरे आदमी ने बताया, उस फार्म हाउस में तुम्हारे पिता पिछले कई सालों से छुपे हुए थे. उसके वहाँ पहुचने से पहले ही, वो वहाँ से भाग निकले. यह सारी नकली कहानिया किसी बच्चे को सुना नहीं, वो सुनकर खुश हो जाएगा. बिल्कुल. एक, मुव. एक, सुना नहीं, मुव. विकरांट, विकरांट. विकरांट. कार नहीं है तुम? हालो. अरे विकी, कहा है तुम? अल्मुस्ट तेरे घर के पास हूँ. क्या हुआ, तु ठीक तो है ना? कोई मुझे गोली वार के अनगा को ले गया. वाट? मैं अभी वहाता हूँ. मेरी चिंता मत करा, है मोकी. तुच जा और अनगा को बचा. अनगा के पीछे जाता हूँ, तु अपना क्याल रखे. बुला अपने दिवाने को, कहां है वो? अगर वो आ गया ना, तो तू मरेगा. उसका बाप भी आ जाए ना? तु मेरा बाल भी बाका नहीं कर सकता. तंसे मेरा हूँ. तंसे मरे पाय ना हरा हूँ. बसंपने को, क्यम है? कर बहा हूँ. हुओ आपकोन? अनका, है यह ओके? तुम्हें कुछ होआ तो नहीं न? चला, यहां से चलते हैं. चला. विक्रांद, जरा रुको तो. मुझे बचाने वाले वो हैं. जानना जाते हो वो कौन है? वो तुम्हारे पिता है, विक्रम सिना. जनम देकर तो कोई भी बाप बन सकता है. लेकिन पिता क कहलाने का हग सबको नहीं मिलता. मेरे पिता मर चुके हैं, अनका. चलो. मुझे लगा था, तुम बहुत समझदार होंगे. लेकिन अब ऐसा लगता है, जैसे तुम से बड़ा बेवकूफ और कोई है ही नहीं. तुम मेरी बात क्यों नहीं समझ रही हो? जब मैं बोल भी नहीं पाता था, तब मुझे छोड़ कर चले गए थे वो. और दुनिया को ब महतर पिता कोई है ही नहीं. क्या कहा था? वो तुम्हें अनाज छोड़ गए. तुम्हारी जिंदगी बचाने के लिए, वो जिन्दा रहते हुई भी तुम्हारे पास नहीं आए. अगर उन दरिंदों को पता चल जाता कि तुम कहा हो, तो वो तुम्हें मार देते. इसलिए इतने सालों तक वो तुम्हें छोड़ कर कहीं दूर चले गए. एक पिता के बारी में सोचो, जिसने अपने खुद के सगे बेटे को बड़ा होते नहीं देखा. तुम्हीं जिंदा रखने के लिए उन्होंने कितनी तकलीफ सही. तुम कहा हो, क्या कर रहे हो, उन्हें सब था. वो हर कदम तुम्हारे साथ थे. एक सीधे साधे कॉलेज में पढ़ाने वाले प्रोफेसर की बेटे थे तुम. तुमने कभी सोचा है कि उन्होंने तुम्हें ये लाइफसाइल कैसे दी? जो चाहा वो मिला ना, वो सब इनकी वज़ा से. हर बच्चे के लिए उसका पि पिता विलिन है? दुनिया में कोई भी पिता अपनी बेटे को और क्या दे सकता है? तुम्हारे भविश्य के लिए, तुम्हारी अच्छी जिंदगी के लिए, उन्होंने क्या-क्या नहीं किया. तुम कम से कम इतना तो सोचो, कि इतने सालों से उन पर क्या बीती होगी? पापा, भले ही मैंने तुझे भजबन से एक पिता की तरह प्यार ना दिया हो, भले ही मैंने तेरी परवरिश ना की हो, लेकिन एक पिता की तरह मैं तेरी हफाज़त करता रहा हूँ. मुझे माफ कर दीजे पापा, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई. मैं इस पूरी हकीकत से अंजान था. मेरे लिए आपने अपनी पूरी जिन्दगी कुर्बान कर दी. अगर मुझे सच का पता होता न तो मैं… तम्हारे लिए मैंने जो कुछ भी किया वो मेरा फर्स था. लेकिन तुम्हारे साथ हमेशा मेरे आशिरवात रहे. तुम जैसे रहना चाहते हो रहो. जो करना चाहते हो गरो. मगर तुम्हारी सांसों से ही मेरी सांसे है इस बात को याद रखना यहां का मामला मैं समालता हूँ तुम जो बिटा अब तो मेरी सांसे भी आपकी जिन्दगी से जुड़ी हुई है इसलिए मैं भी आपके बताए रास्ते पर ही चलूँगा हम दोनों को अलग करने की कीमत उस जहांगीर को चुकानी पड़ीगी मैंने उससे देखा है वो इसी शेहर में है पापा क्या का? मुझे बताओ वो का है उसके जिन्दगी को खतम करके ही मुझे सुकून मिलेगा पेटा नहीं पापा अब ही हम दोनों के बदले से भी कहीं बढ़कर है उसने आतंकवादियों के साथ हाथ मिला लिया है और वो लाखों बेगुनाह लोगों को मारने का प्लान बना रहा है वो एक बहुत भयानक बायोलोजिकल वेपन इस्तमाल करने वाला है बस दो दिन का वक्त है हमें उसे किसी भी तरह रोकना होगा वो शेहर के बाहर एक हवेली में काम कर रहा है अगर हमने उसे नहीं रोका तो तबाह ही आ जाएगी उसे रोकने का हथ्यार मेरे पास है यही सोच रहे हो ना कि इसका जांगिर से क्या रिष्टा है यह उसका गंदा खूण है बापरे आपने इतने सालों से इसे पकड़ कर रखा था जानता था कि एक रोज जांगिर तुम्हें ढूंडी लेगा इसलिए इसे बचा के रखा अगर वो तुम्हें चुएगा तो अपने बेटे को खोएगा मेरे पास एक आइडिया है लेकिन पहले यहां से निकलना होगा ठीक है इस वाइरेस का सेंपल टेस्ट करने का वक्त आगया है बस अब हिंदुस्तान बन जाएगा कपरिस्तान अब हिंदुस्तान इसी बात है हमें आपका सपोर्ट चाहिए सर मेरी तरफ से तुमको पूरी छूट है थैंक यू सर बात फाइलों में नहीं उलजनी चाहिए जाओ और उसे खत्म करो बात वुमको उपची जलजनी शेट अबात प्रिय घजए तर हाँ आपक प्रिया तर चाहिए प्रिया भाइल प्रिया छुमको प्रिया प्रिया प्लिया अब तर रफ आप अब ख सर अग सुब्स मुंऔंज व मेगा जा सूबब एया सूबएटब एymm इड़ ऑग ओओव अ अख तéma छूऑ अर अर भूख अर भे पा अ अब अपया पढ कर दो कि इस्टोव विक्रान जहांकर खान का चानी तुश्माशान अपनी मौत की उल्टी किती शुरू करते हैं तेक्ट टॉक्ट कर दो कर देक्ट देक्ट प्रिक कित्व युष व्र्ण व्र्ण प्रेश व्र्ण य्रुब व्रुब अग्याओ! तक झाल्ड़। कर दो, न हुआ करुक消ू यह प्ट प्रवाद प्रषअंग धर्णे प्रणे की डिल ऑ्लाइब हुण कलत जार की ऑलत आर व्ट लगाद ही उप लगाद में विंग कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तुम टेंशन मतलो मैं सब समाल लूगा थांक यू सर कम से कम आपने तो मेरे इरादों को गलत नहीं समझा इस ओके देखिए देश का सबसे बड़ा आतंकवादी जांगीर खान आज मारा गया हमें इस बात की खुशी है कि इस सीक्रिट आपने को हमारे पुलीस देपार्टमेंट ने सभलता से पूरा किया उसने भयंकर जानलिवा वायरस तयार किया था इससे पहले कि वह फैल जाता हमने उससे रोक लिया हमने उसके साथ लिगों को पकड़ लिया है अब देश की जंता निश्चिंत रह सकती है एक मोस्ट वांटेड परादी आज माला गया मैं प्रवीन प्रकाश हूं है यहांगीर की पॉस्ट मॉटम रिपोर्ट रेड़ी है गया जहां रेड़ी है सेर थिमर है कि ईम धेता वेड़ी है वें बाव बजब रेड़ी है अपने बेटे को आखरी बार देख लें जीनियस थेंक यू में ग्रम्स दिन्हा नहीं जांगेर